Right, so welcome back everyone, this is Ashwin Jaiswal. और अब आफ्टर कंप्लीटिंग पार्ट वन, अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा तो पार्ट वन देख लो। आफ्टर कंप्लीटिंग पार्ट वन अब हम लोग पार्ट टू पे, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पोर्शन है इस चैप्टर से, और आप देखोगे लास्ट कुछ एग्जामिनेशन से यही वो पार्ट है जहां से मैक्सिमम क्वेश्चंस बन रहे हैं, वो है न्यूमेरिकल्स। ठीक है, सो इस चैप्टर का न्यूमेरिकल्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड इस वीडियो में I am going to teach one trick जिसके चलते आप कोई भी न्यूमेरिकल्स, कैसा भी न्यूमेरिकल्स, हार्ड आए या इजी आए, बिग क्वेश्चन आए या स्मॉल क्वेश्चन आए, आप उसको आराम से सॉल्व कर सकते हैं। I am just going to teach you two things in this, तो ध्यान से देखना और समझने की कोशिश करना, ठीक है। अगर चलो, सबसे पहली चीज जो आपको इस क्वेश्चन में सीखना है वो है टेबल कंस्ट्रक्शन। आपको टेबल ये बनाना आना चाहिए। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने आज तक कैसे कर रखा है क्वेश्चंस या आपने आज तक कैसे सीख रखा है। अब सही सीखने का बारी है, अब सही तरीके से क्वेश्चंस को टैकल करने का बारी है। तो ध्यान से देखो, सबसे पहली चीज आप क्या करोगे, आप प्राइस के लिए एक रो बनाओगे और क्वांटिटी के लिए एक रो बनाओगे। क्वांटिटी यानी कि क्वांटिटी डिमांडेड, ठीक है। तो आप दो रोज क्रिएट करेंगे, एक प्राइस के लिए और एक क्वांटिटी के लिए। क्वेश्चन में आपको इन्हीं दो चीजों का डिटेल दिया रहेगा और इन दो चीजों का जो डिटेल दिया रहेगा वो तीन टाइप्स के होंगे। पहला डिटेल वो आपको ओल्ड डिटेल देंगे कि पहले प्राइस कितना था, पहले क्वांटिटी कितना था। सेकंड वो आपको चेंज का डिटेल देंगे, अभी हम लोग सम के थ्रू इसको समझेंगे। चेंज का डिटेल देंगे कि प्राइस कितने से बदल गया, डिमांड कितने से बदल गया, और फिर वो आपको न्यू डिटेल भी हो सकता है दे दे कि अब प्राइस कितना है, अब क्वांटिटी कितना है आफ्टर द चेंज, ठीक है। अगर उन लोगों ने क्वेश्चन में बाय वर्ड मेंशन कर रखा है तो बाय का मतलब समझ जाना कि उन्होंने आपको चेंज बताया है। If they have used the word by, जैसे कि अगर उन्होंने बोला the price changes by three rupees, the price changes by five rupees, तो बाय का मतलब चेंज बताया है। बट अगर उन्होंने टू वर्ड यूज किया है, if they have used the word to, that मतलब जैसे कि ऐसे बोला है कि price changes two rupees thirty, price changes two rupees ten, तो टू टू करके बोला है, इसका मतलब न्यू वाला डिटेल दिया है। बस आपको ये टेबल कंस्ट्रक्शन करना आना चाहिए। इजी सम आए, डिफिकल्ट सम आए, छोटा सम आए, बड़ा सम आए, आप कुछ भी कर लोगे, ये टेबल आपको कंस्ट्रक्शन करना आना चाहिए, ठीक है। तो अभी तक अगर आपने टेबल कंस्ट्रक्शन से नहीं किया है सम, तो अब सीख लो, क्योंकि यही काम आएगा और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यही इंपॉर्टेंट है। तो आपको थोड़ा सा अपने नॉलेज में चेंजेस लाने पड़ेंगे, ठीक है। तो आपको ये टेबल कंस्ट्रक्शन सीखना है और उसके बाद ये फॉर्मूला आपको याद करना है। इस फॉर्मूला के दो पार्ट है। आपको जो यहाँ ट्रायंगल नजर आ रहा है, इस ट्रायंगल को हम लोग बोलते हैं डेल्टा, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं डेल्टा, इसका मतलब होता है चेंज। तो change in quantity divided by change in price.
मल्टीप्लाई करना है आपको प्राइस डिवाइडेड बाय क्वांटिटी। ये कौन सा प्राइस है? ये ओल्ड वाला है, ठीक है। ओवर हियर जो सेकंड पार्ट है उसमें हम लोग ओल्ड डिटेल का बात कर रहे हैं और जो पहला पार्ट है उसमें हम लोग चेंज वाले का बात करते हैं। तो हमें बेसिकली टेबल कंस्ट्रक्शन करने के बाद ये फॉर्मूला लिखना है और ये फॉर्मूला में पहले हम लोग चेंज वाले डिटेल्स को लेंगे, फिर हम लोग ओल्ड वाले डिटेल्स को लेंगे। न्यू वाला जो है वो फॉर्मूला में कोई काम का नहीं आता, बट न्यू वाला जो है वो टेबल कंप्लीट करने के काम में आएगा, ठीक है। ओके, अब हम लोग सम पे चलते हैं। यहाँ पे कुछ नोटिंग्स है, बट ये नोटिंग्स हम आपको सम के साथ साथ समझाएंगे, ठीक है। तो आइए हम लोग सम की तरफ चलते हैं और सम से सीखते हैं कि क्या क्या हमें करना है, राइट। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, I am going to solve three questions और ये तीनों बोर्ड एग्जाम के क्वेश्चंस है, राइट। तो आपको क्वेश्चन इस तरीके से मिलेगा इस चैप्टर से। आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको टेबल कंस्ट्रक्शन करना है और टेबल कंस्ट्रक्शन करने के बाद आपको फॉर्मूला लिख लेना है। फॉर्मूला ईडी, प्यार से Elasticity of Demand को हम लोग ईडी बुलाते हैं। तो ईडी इज इक्वल टू, अभी हमने फॉर्मूला देखा, change in quantity divided by change in price multiplied by original price divided by original quantity, right. तो टेबल बना लिया, वो कर लिया। टेबल में ध्यान रखना है कि अगर क्वेश्चन ने बाय वर्ड मेंशन किया है तो वो चेंज बता रहे हैं और अगर क्वेश्चन ने टू वर्ड मेंशन किया है तो वो न्यू बता रहे हैं। अब पढ़ते हैं क्वेश्चन को और टेबल पहले फिलअप करते हैं। टेबल फिलअप कर लिया तो आधी जंग यहीं पे जीत लिए। तो देखो यहाँ पे बोल रहा है कि the price of a commodity falls from rupees fifty to, देखो टू वर्ड लिखा है, टू का मतलब न्यू, ठीक है, रुपीज थर्टी। तो पहले पचास था और अब फॉल हुआ है, फॉल कहां पे हुआ है, टू रुपीज थर्टी, मतलब new price. So new price है थर्टी। नाउ हमने न्यू में क्यों लिखा, क्योंकि the word mentioned over here over there was to. उसके बाद बोल रहा है प्राइस फॉल हुआ तो this resulted in an increase in the purchase, यानी डिमांड बढ़ गया, परचेज बढ़ गया मतलब डिमांड बढ़ गया। तो प्राइस के घटने के चलते इट रिजल्टेड इन इंक्रीज। क्या इंक्रीज हो गया, डिमांड। पहले कितना था टू हंड्रेड एंड नाउ कितना हो गया टू ट्वेंटी। यहां पे भी देखो टू वर्ड लिखा है, बाय नहीं लिखा है। They did not say the purchase increased by two twenty, उन्होंने लिखा द परचेज इंक्रीज्ड टू टू ट्वेंटी। तो टू बोला है मतलब न्यू वाला डिटेल दिया है, राइट। तो ये हमने अपना टेबल इधर भर लिया, ठीक है। Now the price has decreased, question में ऐसा बोला है कि प्राइस डिक्रीज हुआ है, ठीक है, प्राइस फॉल हुआ है। प्राइस पहले फिफ्टी था, ठीक है, ओल्ड वाला जो प्राइस है, ओल्ड वाला पहले फिफ्टी था एंड नाउ न्यू वाला प्राइस थर्टी है, तो देयर इज अ डिक्रीज, ठीक है। तो डिक्रीज को आप कैसे दिखाओगे, आप डिक्रीज को दिखाओगे माइनस ट्वेंटी, ठीक है, माइनस ट्वेंटी से आप इसको शो करोगे, राइट। माइनस ट्वेंटी क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि प्राइस फॉल हुआ है, राइट, तो प्राइस हैज गॉन डाउन, तो इसीलिए आप लोग माइनस ट्वेंटी लिखोगे। अच्छा, डिमांड की जहां तक बात करें तो डिमांड बढ़ गया, यहाँ पे लिखा है द demand has increased, right. पहले दो सौ था, अब दो सौ बीस हो गया, तो कितना चेंज आया, अगेन ट्वेंटी का चेंज आया।
तो हमने 20 का यहाँ पे चेंज दिखा दिया। अब हमें करना क्या है, अब हमें बस वैल्यू प्लेस करना है। अगर आप फॉर्मूला ठीक से देखेंगे तो फॉर्मूला के according we only need the change data and we only need the old data. तो न्यू क्यों बनाए, न्यू अगर नहीं बनाते तो फिर चेंज का वैल्यूज कैलकुलेट नहीं कर पाते, इसीलिए न्यू बनाना भी जरूरी है। Now over here let us place the values. अब तो खाली वैल्यू प्लेस करना है। आई टोल्ड यू अगर टेबल बना लिया तो आधा जंग तो आपने वहीं जीत लिया, अब बस सही से कैलकुलेशन करके अपना आंसर ले आना है। चेंज इन क्वांटिटी टेबल में देखो, चेंज इन क्वांटिटी कितना है 20, चेंज इन प्राइस कितना है माइनस ट्वेंटी, ओरिजिनल प्राइस कितना है 50 डिवाइडेड बाय ओरिजिनल क्वांटिटी कितना है 200। ठीक है, अब अगर इसको आप कैलकुलेटर पे सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा minus zero point two five, minus zero point two five. But क्या इलास्टिसिटी कभी भी माइनस में हो सकता है? अगर आपने पार्ट वन देखा है, नहीं देखा तो पहले वो देखो। अगर आपने पार्ट वन देखा है तो पार्ट वन में हमने पांच वैल्यूज पढ़े थे Elasticity of Demand के, हमने पांच वैल्यूज पढ़े थे। पहला वैल्यू था जीरो, पहला वैल्यू था जीरो, ठीक है, और इसको हम लोग बोलते थे परफेक्टली इनइलास्टिक। उस चैप्टर पिछले वीडियो में समझाया हुआ है। जीरो को हम लोग बोलते थे परफेक्टली इनइलास्टिक। एक वैल्यू होता था less than one, less than one वाले को हम लोग बोलते थे इनइलास्टिक या रिलेटिवली इनइलास्टिक। थर्ड वैल्यू था इक्वल्स टू वन, इसको हम लोग बोलते थे यूनिट इलास्टिक। फोर्थ वैल्यू जो पिछले वीडियो में बात किया था वो था more than one, greater than one, इसको हम लोग बोलते थे इलास्टिक। और फाइनल वैल्यू वाज अनडिफाइंड या इनफाइनाइट, इसको हम लोग बोलते थे परफेक्टली इलास्टिक। तो पांच वैल्यूज है, मेरे को कोई भी पांचों वैल्यूज में से एक भी वैल्यू मेरे को नेगेटिव नहीं दिख रहा, there is no negative symbol, but हमारा तो नेगेटिव में आया आंसर। नेगेटिव इसलिए आ गया ना क्योंकि हमने यहाँ पे माइनस साइन यूज किया, ठीक है। आप देखो यहाँ पे हमने माइनस ट्वेंटी लिखा, माइनस ट्वेंटी लिखने के चलते हमारा आंसर नेगेटिव में आ गया है, although the answer should not be negative. तो देखो नेगेटिव तो आएगा ही हर बार, तो हमें क्या करना है, हमें एक सेंटेंस लिखना पड़ेगा। ये जो बोल्ड में सेंटेंस है ना, this sentence will have to write कि the negative sign only shows inverse relation. Negative sign जो है वो केवल इनवर्स रिलेशन दिखाता है, उल्टा रिलेशन दिखाता है, किनका, प्राइस एंड क्वांटिटी का। तो नेगेटिव सिंबल एक्चुअली बस लॉ ऑफ डिमांड सिग्निफाई करता है, वो बस बोलता है कि प्राइस बढ़ेगा तो डिमांड घटेगा और प्राइस घटेगा तो डिमांड बढ़ेगा। तो नेगेटिव सिंबल बस ये बताता है कि दोनों इनवर्सली रिलेटेड है, अदरवाइज नेगेटिव सिंबल का और कोई मतलब नहीं है। तो आप क्या करना, आप पहले ये बोल्ड वाला जो सेंटेंस है ना ये लिख लेना, ठीक है, और बोल्ड वाला सेंटेंस लिखने के बाद आप अपना फाइनल आंसर जो है वो पॉजिटिव में ही देना, ठीक है। यहाँ पे आपको वो सेंटेंस लिखना पड़ेगा जो वहां पे मैंने आपको दिखाया, वो सेंटेंस आप पहले यहाँ पे लिखोगे और सेंटेंस लिखने के बाद आप अपना आंसर जो है वो आप पॉजिटिव में ही देंगे, राइट। तो final answer will be positive, but आपको सेंटेंस पहले लिखना पड़ेगा, ठीक है। आई होप आपको ये समझ में आया है, ठीक है।
चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। आप क्वेश्चन को पॉज करके पहले पढ़ लीजिए, क्वेश्चन को पॉज करके पढ़ लेने के बाद फिर आप टेबल बना के रेडी रहना, ठीक है। हम लोग फॉर्मूला भी लिख लेते हैं because we have to do two things, we have to make the table and we have to write the formula. तो elasticity of demand is equal to change in quantity by change in price into original price by original quantity, ठीक है, ये हमें करना है, राइट। अब देखो इस क्वेश्चन में क्या है, they have already given the elasticity, elasticity उन लोगों ने दे रखा है माइनस टू, तो हम लोग क्या करेंगे, जो दे रखा है उसको हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे माइनस टू। ओके, चलिए क्वेश्चन पढ़ के टेबल फिलअप करते हैं। हमारा मेन क्या है ना, टेबल फिलअप करना है, बिकॉज टेबल फिलअप हो गया, बाकी तो उधर वैल्यूज यहीं से आएंगे। तो सबसे पहले बोल रहा है कि the quantity demanded at rupees ten is forty units. Quantity demanded at rupees ten, दस रुपए पे कितने क्वांटिटी डिमांडेड हो रहे हैं, फोर्टी, तो दस रुपए पे फोर्टी, राइट, दस रुपए पे फोर्टी डिमांड हो रहा है। प्राइस इलास्टिसिटी बता दिया माइनस टू, या हमने लिख दिया अभी माइनस टू। और उसके बाद बोल रहा है द प्राइस फॉल बाई, ध्यान रखना बाई और टू पूरा खेल बिगाड़ देंगे आपका। बाई बोला तो चेंज में लिखेंगे, राइट, फॉल्स फॉल्स बोला है तो माइनस टू। अब एक बात बताओ, पहले अगर दस रुपए था, अब अगर माइनस टू हो गया तो न्यू वैल्यू कितना आएगा, एट, राइट। आपको बोलता है कि क्वांटिटी डिमांडेड फाइंड करो at new price, new price पे कितना क्वांटिटी डिमांडेड होगा, मतलब ये पूछा जा रहा है आपसे। अच्छा, फॉर्मूला में क्या लगता है, फॉर्मूला में हमें ओल्ड डेटा लगता है, फॉर्मूला में हमें चेंज डेटा लगता है। चेंज में से एक फिगर मिसिंग है, जो मिसिंग है उसको एक्स ले लीजिए, तो हमने उसको एक्स ले लिया, राइट। अब हम लोग बस वैल्यू प्लेस कर देते हैं, चेंज इन क्वांटिटी एक्स ले लिए, change in price minus two multiplied by ten divided by forty, ठीक है। नेगेटिव नेगेटिव दोनों साइड कट कट जाएगा, ठीक है, अगर आप थोड़ा भी मैथ्स जानते हैं तो नेगेटिव नेगेटिव दोनों साइड कट जाएगा, जीरो जीरो भी कट जाएगा। So you will have two equals to x by eight, two equals to x by eight, और एट उधर भेजोगे तो सिक्सटीन हो जाएगा। So sixteen is equal to x, तो x की वैल्यू सिक्सटीन आई, ठीक है। तो जो हमने x लिख रखा है टेबल में उसकी वैल्यू सिक्सटीन है। अब अगर प्राइस घटा है तो डिमांड तो बढ़ा ही होगा, तो न्यू डिमांड कितना आ जाएगा, जो मेन क्वेश्चन है, new demand is how much, new demand will be, पहले से फोर्टी था, अभी इंक्रीज होगा डिमांड, ठीक है, uh, अभी इंक्रीज होगा सिक्सटीन से, because value of x is sixteen, change sixteen आ रहा है, ठीक है। ओल्ड ओल्ड वाज फोर्टी, ठीक है, ओल्ड वाज 40, चेंज आ रहा है 16 से एंड इंक्रीज हो रहा है, तो the new, new demand will be 56। ठीक है, तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा, ये भी बोर्ड एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, थर्ड और आखिरी क्वेश्चन इस वीडियो का जो हम लोग करने जा रहे हैं, जो तीन क्वेश्चन दिखा दिया है यही तीन वैरायटी के क्वेश्चंस आते हैं आपका, और कोई भी क्वेश्चन होगा वो इन्हीं तीन तरीके से ही सॉल्व हो सकता है। पहला क्वेश्चन जो हमने देखा था उसमें इलास्टिसिटी नहीं दिया था, उसमें इलास्टिसिटी हमने ढूंढा। दूसरे क्वेश्चन में इलास्टिसिटी दिया हुआ था, ठीक है, बट नेगेटिव में था। दूसरे क्वेश्चन में इलास्टिसिटी दिया हुआ था बट नेगेटिव में था। तीसरे क्वेश्चन में भी इलास्टिसिटी दिया हुआ है बट पॉजिटिव में। तो बस यही तीन वैरायटी आपको सीख कर जाना है, यही तीन वैरायटी से आपका न्यूमेरिकल्स हो जाएगा। पॉजिटिव में है तो हम लोग क्या करेंगे, तो देखो बहुत सिंपल सा काम करेंगे, पहले तो टेबल बनाएंगे और फॉर्मूला लिखेंगे। ठीक है, ये आदत डालना है और ऐसे ही हमें प्रैक्टिस करना है। दो दिन अगर इस तरीके से प्रैक्टिस कर लिए तो आप सीख जाओगे। ठीक है, divided by change in price into original price by original quantity. ठीक है, धीरे धीरे आपका भी स्पीड आ जाएगा। आप जब इसको दो बार अच्छे से प्रैक्टिस कर लो, दो दिन अच्छा से मेहनत कर लो, इस वीडियो को दो बार देख लो, तो आपका काम हो जाएगा। ठीक है, चलिए, जब इलास्टिसिटी गिवन है एंड पॉजिटिव में गिवन है तब हम लोग क्या करेंगे। देखो यहाँ पे एक नोट था, नोट नंबर 2। अगर आप नोट नंबर 2 ध्यान से देखो तो क्या बोल रहा है, if the question gives elasticity in positive, question elasticity positive में दिया है, then we will not use minus symbol in the table और इन द फॉर्मूला। हम लोग टेबल और फॉर्मूला में माइनस सिंबल नहीं यूज करेंगे। तो जब टेबल बनाएंगे ना तो हम लोग माइनस नहीं यूज करेंगे। क्यों नहीं यूज करेंगे? उन्होंने नहीं यूज किया, वो नहीं यूज किया तो हम कौन होते हैं यूज करने वाले। ठीक है, if they will not use negative, you will not use negative. Otherwise हम लोग नेगेटिव हमेशा यूज करते हैं। टेबल में one of them will be negative, price और क्वांटिटी एक तो नेगेटिव होगा ही always. Only if they are not using negative then only we will not use negative. चलो, the demand for a commodity at rupees 4, मतलब चार रुपए पे कितना डिमांड हो रहा है, 100 यूनिट्स, तो चार रुपए पे 100 units, right. The price of the commodity rises, कितना वो नहीं बताया, बट इतना बोल रहा है डिमांड फॉल्स टू, बाई होने से चेंज लिखते हैं, टू होने से न्यू लिखेंगे, 275, 275 यूनिट्स, राइट। अच्छा, पहले अगर 100 था अब 75 हो गया है, मतलब there is a change of 25, 25 से चेंज आया है, बट क्या वो 25 से चेंज दिखाने टाइम हम लोग माइनस लिखेंगे बिकॉज घटा है, डिमांड फॉल्स हुआ है, ऐसा बोला है कि डिमांड हैज गॉन डाउन, तो क्या हम लोग माइनस यूज करेंगे? नो, क्योंकि उन्होंने इलास्टिसिटी का वैल्यू पॉजिटिव में दिया है, उन्होंने सिर्फ 1 लिखा है। पिछले क्वेश्चन में माइनस टू था, उन्होंने माइनस यूज किया था तो हम लोग माइनस यूज कर रहे थे, वो नहीं यूज करेंगे तो हम लोग भी नहीं यूज करेंगे। We will just write 25, We will just write 25, right? Okay. अब बात यह है कि फॉर्मूला में ये लगेगा और फॉर्मूला में ये लगेगा, इसमें एक वैल्यू मिसिंग है, चेंज वाले में एक वैल्यू मिसिंग है, तो उसको एक्स ले लेते हैं। नाउ उसको एक्स लेने के बाद अब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, वैल्यू बिठाते हैं। तो change in quantity is 25, change in price we don't know, पुराना प्राइस है 4, न्यू प्राइस है, न्यू पुराना क्वांटिटी है 100। तो इसको जब आप सॉल्व करोगे कैलकुलेटर पे तो सॉरी 4 टाइम्स, ये आपका आंसर 1 आ जाएगा। तो x का वैल्यू 1 आ जाएगा। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो x का वैल्यू 1 आ जाएगा। नाउ समझने वाली बात है कि अगर डिमांड घटा है तो प्राइस तो बढ़ेगा ही, डिमांड फॉल हुआ है और ऐसे बोल भी दिया क्वेश्चन में कि प्राइस राइज हुआ है, ठीक है। तो न्यू प्राइस कितना होगा, आपको न्यू प्राइस फाइंड करने दिया है क्वेश्चन ने, बोला है फाइंड द न्यू प्राइस। तो न्यू प्राइस कितना होगा, अगर पहले 4 था और अब x 1 है, मतलब वैल्यू एक से बढ़ा है, पहले 4 था, तो now it must be 5 rupees, तो आंसर इज 5 रुपीज। तो बस इसी तरीके से आपको करना है, ठीक है। तो एक बार हम आपको पूरा चीज रिवाइज करा देते हैं। तो इस पार्ट में हमने सबसे पहले सीखा कि आपको एक टेबल बनाना है। टेबल में दो चीज की डिटेल्स होनी चाहिए, प्राइस की और क्वांटिटी की, दो चीजों की डिटेल होगी, राइट। अच्छा, दोनों की डिटेल में आप क्या दिखाओगे, तीन चीजें दिखाएंगे, old change new, old change new. उसके बाद आप ये वाला फॉर्मूला लगा दोगे, ये वाला फॉर्मूला लगा दोगे, राइट। और आपको ध्यान रखना है कि आपका आंसर हमेशा नेगेटिव आएगा, ठीक है, आपका ईडी हमेशा नेगेटिव आएगा, बट ईडी नेगेटिव हो नहीं सकता। तो आप ये बोल्ड में जो लिखा हुआ है ना सेंटेंस, ये सेंटेंस लिखकर फिर अपना आंसर पॉजिटिव में दोगे, ठीक है। कभी-कभी वो लोग इलास्टिसिटी आपको खुद ही बता देते हैं, जैसे कि यहाँ पे बता रखा है माइनस टू। अगर उन्होंने नेगेटिव यूज किया है तो आप बेधड़क नेगेटिव साइन यूज कीजिए, टेबल में भी यूज कीजिए, फॉर्मूला में भी यूज कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, जैसा करते आ रहे थे वैसे ही कीजिए। बट कभी-कभी क्या होता है, वो लोग आपको ट्रिक खेलते हैं और आपके साथ बोर्ड एग्जाम में ही कभी-कभी वो लोग पॉजिटिव में दे देते हैं इलास्टिसिटी। तो अगर उन्होंने नेगेटिव नहीं यूज किया है तो हम लोग भी ना तो टेबल में ना तो फॉर्मूला में कभी भी हम लोग नेगेटिव यूज नहीं करेंगे। अगर आप मेरे इतने सा बात मान ले तो आपका न्यूमेरिकल्स में 3 मार्क्स पक्का है, एकदम गारंटीड है, ठीक है। अगर आपने टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किया है तो उसको डेफिनेटली ज्वाइन कीजिए। और अगर आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं, वहां पे मेरे से बातें करना चाहते हैं नॉन स्टडी रिलेटेड, तो मेरे इंस्टाग्राम का हैंडल्स भी नीचे गिवन है। Hope to see you there, ठीक है। हम लोग वेट करेंगे पार्ट 3 का, तब तक के लिए आप पार्ट 2 कंप्लीट करके डेफिनेटली रखना। Thank you so much.